नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे channel online and offline Gyan में। आज की जो अपडेट आप लोगों के लिए मैं लेकर आया हूँ, ये जो है फिर से आप लोगों के लिए अप्रेंटिस की लेकर आया हूँ। और ये जो जिस विभाग की अप्रेंटिस है ना, ये बहुत अच्छा विभाग है, क्योंकि यह विभाग आप लोगों के लिए नौकरियाँ निकालता है और उसमें आप लोगों को अप्रेंटिस करने के बाद एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में डालता है। इसलिए मैंने सोचा कि बहुत बच्चे ऐसे भी हैं जो रिटर्न एग्ज़ाम के बेस पे अपनी जो है वरीयता दिखाकर अपने एग्ज़ाम को क्लियर करना चाहते हैं और अप्रेंटिस पास करना चाहते हैं। तो आप वीडियो को पूरा देखें, एक एक चीज़ मैं आपको बताऊंगा। इसका फॉर्म थोड़ा सा परेशान कर रहा है, अप्रेंटिस पोर्टल से जाके फिल होगा। मैंने बहुत कोशिश करी बट अभी रिफ्लेक्ट नहीं हो रहा है। जैसे ही होता है मैं आप लोगों को एक सेपरेट वीडियो प्रोवाइड कर दूंगा, उसके लिए आप लोग परेशान मत होना, ठीक है। तो वेट करो फॉर्म के लिए। पंद्रह अगस्त इसकी लास्ट डेट है, आप लोग देख सकते हैं। और यहाँ पर जो है आप लोगों का सारा क्राइटेरिया ऑनलाइन है, ऑफलाइन कुछ भी नहीं है। ये आप लोगों को टेंथ प्लस I T I होना है, ध्यान रखना। टेंथ में आप लोगों के मिनिमम पचास परसेंट मार्क्स होने चाहिए, तब अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। और आप लोगों का I T I N C V T pass with sixty five percent marks, यानी I T I में पैंसठ परसेंट और टेंथ में फिफ्टी परसेंट है तो अप्लाई कर पाएंगे। दूसरा यहाँ पर जो है एक चीज़ और बता दूँ, बच्चे परेशान हो जाते हैं, standard twelfth pass is desirable. अगर आप ट्वेल्थ पास हैं तो भी आप एलिजिबल हैं, नहीं हैं तो भी आप एलिजिबल हैं। बस ये दो कंडीशन आपके पास होने चाहिए, ध्यान रखना। एज जो है जनरल बच्चों की चौदह से इक्कीस साल है, ओबीसी की चौदह से चौबीस साल, एसटी की चौदह से छब्बीस साल। हाइट आप लोग देख लो एक सौ सैंतीस सेंटीमीटर, वेट पच्चीस पॉइंट चार सेंटीमीटर। मेडिकल स्टैंडर्ड ये सब बाद में होगा, अभी इसे छोड़ दीजिए। स्टाइपेंड कितना होगा ये अभी बता नहीं रखा। ट्रेड की बात करते हैं, टर्नर मशीनिस्ट जो आप लोगों का मशीन ग्राइंडर है वो, एसएमटी है, वेल्डर है, इलेक्ट्रीशियन है, एयरक्राफ्ट कारपेंटर है, आपका मैकेनिक है, पेंटर जनरल, डेस्कटॉप पब्लिशिंग है, power electrician, TIG, MIG welding है, क्वालिटी एश्योरेंस जो आप लोग का असिस्टेंट है वो, और केमिस्ट्री जो लेबोरेटरी होती है वो आप लोगों के लिए है। वैकेंसीज आप लोग देख सकते हैं किस में कितनी दे रखी है। लास्ट डेट फॉर्म की अप्लाई करने की पंद्रह तारीख है। रिटर्न एग्जाम की डेट आपको बता दूंगा, जैसी आएगी ईमेल के थ्रू वैसे आप लोगों को इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। बाकी अप्रेंटिस पोर्टल से इसका फॉर्म फिल होगा, कैसे होगा मैं रिसर्च कर रहा हूँ, जैसे ही मुझे पता चलता है डेफिनेटली आप लोगों को मैं इन्फॉर्म करूँगा। बाकी धन्यवाद, कीप इन टच, आप लोग जुड़े रहिए। इस नोटिफिकेशन का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो जो जो बच्चा इंटरेस्टेड है फॉर्म के लिए मुझे बताओ कमेंट बॉक्स में, फिर मैं आपको फॉर्म का रिसर्च करके बताता हूँ। अगर फॉर्म नहीं मिल पाता तो वो भी आप लोगों को मैं बताऊँगा। अभी थोड़ा आप लोगों को पेशेंस रखना पड़ेगा। पंद्रह से पहले पहले आपको मैं सारी डिटेल्स क्लियर कर दूंगा, क्योंकि फॉर्म इसका ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है भरना, हार्डली एक मिनट लगना है, बस एक बार पता चल जाए कि फॉर्म जो अप्रेंटिस पोर्टल पे कहाँ पे दिखाई दे रहा है, ठीक है। बाकी धन्यवाद, कीप इन टच।